Hello friends, welcome to my S.Y Educationformission channel में आपका दोस्तों स्वागत है। तो यहाँ पर आज लेकर के हम प्रेजेंट हैं आपके लिए अपडेट की नर्सिंग ऑफिसर के 1930 पदों पर भर्तियाँ की जाएगी। अब देखेंगे आवेदन यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। संघ लोक सेवा आयोग, संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी ने कर्मचारी राज्य बीमा निगम और श्रम एवं रोजगार मंत्रालय में नर्सिंग ऑफिसर के 1930 पदों की भर्ती के लिए अधिसूचना जारी की है और ये पद जो है अस्थायी हैं। चयनित उम्मीदवारों का दो वर्ष पर प्रोबेशन पीरियड होगा और योग्य और इच्छुक उम्मीदवार ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 27 मार्च 2024 को निर्धारित की गई है। नर्सिंग अफसर पद 1930 है, अनुरक्षित जो है आठ सौ बानवे पद है। योग्यता मान्यता प्राप्त विद्यालयों से नर्सिंग में जो है बीएससी ऑनर्स की डिग्री हो या मान्यता प्राप्त विद्यालय से बीएससी नर्सिंग की डिग्री हो, राज्य नर्सिंग काउंसिलिंग से जो है नर्स व नर्स एंड मिडवाइफ के जो है रूप में पंजीकृत होना चाहिए। न्यूनतम 50 विस्तार से बता दे वाले के अस्पताल में एक वर्ष या अधिकतम का अनुभव होना अनिवार्य है। वेतन नौ हज़ार से ले तीन सौ से लेकर के चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये। एज की लिमिट क्या है तो न्यूनतम अट्ठारह वर्ष, अधिकतम तीस वर्ष कम से कम जो है इसकी सीमा के गणना 27 मार्च से 2024 के आधार पे होगा। अधिकतम आयु सीमा की अन्य जो है पिछड़े वर्ग उम्मीदवारों के तीन वर्ष अधिसूचना जा अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के पाँच वर्ष, दिव्यांगों को दस वर्ष की छूट दी जाएगी। चयन प्रक्रिया परीक्षा का प्रारूप होगा। ऑनलाइन आवेदन में दी गई जानकारी और लिखित परीक्षा के आधार पर जो है उम्मीदवारों को शॉर्ट जो शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। परीक्षा दो घंटे के होंगी और सभी प्रश्नों के अंक समान होंगे और परीक्षा का माध्यम अंग्रेजी में होगा। प्रत्येक गलत उत्तर पर एक तिहाई अंक की कटौती होगी। आवेदन शुल्क पच्चीस रुपये एस सी एस टी वर्ग और दिव्यांगों और महिलाओं के लिए जो है कोई शुल्क नहीं देना होगा। बात करें यहाँ पर तो शुल्क व भुगतान स्टेट बैंक में कैश, नेट बैंकिंग और मास्टर कार्ड, डेबिट कार्ड के माध्यम से ऑनलाइन करना होगा। आवेदन की प्रक्रिया सबसे पहले अधिकारी वेबसाइट पे यहाँ पर जाना है। आप देख सकते हैं ये अधिकारी वेबसाइट है पर लॉगिन होम पेज पर वाइट न्यू शीर्ष के व्यू ऑन लिंक पर क्लिक करें और खुलने वाले वेब पेज पर वाइट न्यू शीर्ष के नीचे दिए गए एडवाइसमेंट और नंबर ट्वेंटी फाइव दो हज़ार चौबीस स्पेशल लिंक पर क्लिक करें और अगले पेज पर आप पहुँच जाएँगे। ये सारे नोटिफिकेशन को देखने के लिए पीडीएफ लिंक पर क्लिक करके ऐसा करने पर पद संबंधित विज्ञापन खुल जाएगा। अब पिछले पेज पर जो है वापस जाएँ और यूपीएससी ने वन टाइम रजिस्ट्रेशन सुविधा भी शुरू की है। इसके तहत जो है आयोग की वेबसाइट पर आपको इस बार पंजीकरण करना होगा। इसे आपको यूनिक जो रजिस्ट्रेशन नंबर भी और पासवर्ड मिलेगा। इसकी मदद से आप आयोग द्वारा होने वाली जो है इस विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए आवेदन कर सकेंगे। पंजीकरण कराने के लिए जो है ऊपर व time, one time registration for examination पर क्लिक करें और खुलने वाले पेज पर दिए न्यू रजिस्ट्रेशन लिंक पर क्लिक करें। इससे पंजीकरण फॉर्म खुल जाएँगे। अब यहाँ अपनी जो है व्यक्तिगत जानकारी जैसे कि नाम, जन्मतिथि, पता, माता पिता का नाम, माता का पिता का नाम, मोबाइल नंबर आदि दर्ज करें। ऐसे कैप्स दर्ज सबमिट बटन पर दबाएँ जैसे कि आपकी आरटीआई आईडी बन जाएगी और इससे ये सारे जो है पासवर्ड की मदद से आप जो है लॉगिन करें और ईमेल मोबाइल नंबर लॉगिन कर सकते हैं और यूपीएससी ने लॉगिन करने के लिए तीन विकल्प मुहैया कराएगी। ऑनलाइन के जो है बाद आवेदन फॉर्म खुल जाएगा। शैक्षणिक योग्यता, अनुभव और जानकारी भी दर्ज करने होंगे। परीक्षा के साथ केंद्र पर का चयन करना होगा। फोटो और सिग्नेचर भी स्कैन कॉपी डाउनलोड करनी होंगी। इसके बाद जो है निर्देशानुसार आवेदन शुल्क का भुगतान करें। अंत में जो है सहमत हूँ कि बटन पर जो है क्लिक कर दे, इससे फॉर्म सबमिट हो जाएँगे। तो इस तरह से आप जो है कर सकते हैं और इसके जो है परीक्षा के केंद्र अंतिम तारीख आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 27 मार्च है। फटाफट जा कर के आप आवेदन करें, समय काफ़ी नहीं है आपके लिए। केंद्रों का आयोजन होगा, केंद्र आप सेलेक्ट करेंगे जैसे दिल्ली, उत्तर प्रदेश, आगरा, प्रयागराज, अलीगढ़, बरेली, लखनऊ, वाराणसी, गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद, उत्तराखंड, अल्मोड़ा और श्रीनगर, देहरादून, मध्य प्रदेश, जबलपुर, भोपाल, झारखंड, रांची, राजस्थान, जयपुर, जो, जोधपुर और उदयपुर, बिहार, पटना आदि जैसे राज्यों में आपको प्रदेश में आपको जो है सेलेक्ट करना होगा। तो दोस्तों यदि फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आसानी से कर सकते हैं। लगातार हमारे वीडियो में बने रहने के लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। Thanks for watching, God bless you.